स्वागत है Technical SG YouTube channel में। आज हम बात करेंगे SAIL ISP का क्वेश्चन पेपर एनालिसिस करेंगे, जिसमें आप लोग देख सकते हैं सिक्सटी नंबर का था यहाँ पर आप लोगों का नॉन टेक्निकल पार्ट का, और यहाँ पे फोर्टी नंबर जो है वो था आपका टेक्निकल पार्ट का। ठीक है, तो आज मैं मेनली टेक्निकल पार्ट का बारे में बताऊंगा कि फोर्टी नंबर में अटेंडेंट काम टेक्नीशियन का क्या क्या क्वेश्चन आया था, जिसमें आज मैं क्वेश्चन पेपर लाया हूँ जो फिटर का क्वेश्चन पेपर है। तो आप लोग फिटर से अगर रिलेटेड कोई भी ट्रेड है तो आप लोग देख सकते हैं, और अगर कोई भी एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो भी आप लोग इस पेपर को देखिएगा, क्योंकि आपका भी इसमें क्वेश्चन आ सकता है और इसका भी एनालिसिस करेंगे। तो आज मैं थ्रोली इसको क्वेश्चन का आंसर बता दूंगा, तो आप लोगों का अगर मन में कोई भी क्वेश्चन है तो आप लोग जरूर कमेंट करके बताइएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं फर्स्ट क्वेश्चन आप लोग देखिएगा, और इसका डेट देखिए पाँच अप्रैल को एग्जाम हुआ है, सेकेंड शिफ्ट का क्वेश्चन पेपर है, और ये टेक्निकल पार्ट का ओनली फोर्टी क्वेश्चन में एनालिसिस करने वाला हूँ, और जो है अटेंडेंट काम टेक्नीशियन का है सेल का। ठीक है, तो यहाँ पर देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर वन आप लोग देख सकते हैं, which comes under mechanical occupational hazards, यानी मैकेनिकल ऑक्यूपेशनल हैजर्ड्स के अंदर कौन सा आता है। यहाँ पर आंसर होगा option number D, unguarded machinery. Next question देख सकते हैं question number two, what is the class of fire caused by fire wood paper cloths, यानी वुड पेपर क्लॉथ से कौन सा फायर लगता है। तो इसका आंसर होगा क्लास ए फायर। ठीक है, तो ये सब क्वेश्चन मेरे को जो सेंड किया है तो उसके हिसाब से बनाया हूँ, तो इसमें भी कोई भी अगर दिक्कत है तो आप लोग ज़रूर कमेंट करके बता सकते हैं। और आपका अगर कोई भी क्वेश्चन छूट गया है तो भी आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल में सेंड कर सकते हैं, तो पर्सनल टेलीग्राम में, तो वहाँ से भी आप लोग क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। तो नेक्स्ट देख सकते हैं question number three, what is the colour code of plastic waste bin. Plastic waste bin का कलर कोड क्या है? प्लास्टिक वेस्ट बिन का कलर कोड है येलो, इसका आंसर होगा option number A. Next question देख सकते हैं question number four, which file is use to make the job close to the finishing size. इसका आंसर होगा option number C, second cut file. Next question देख सकते हैं question number five, what is the use of feeler gauge, यानी फीलर गेज का काम क्या होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर हो जाएगा, check the gap between the matching parts. Next question, question number six, what is the purpose of groover. ये शीट मेटल से क्वेश्चन है, यानी ग्रूवर का काम क्या होता है। इसका आंसर होगा option number C, closing the closing and locking of seam, यानी जो सीम जॉइंट होता है उसको क्लोजिंग और लॉकिंग करने के लिए यूज किया जाता है। Next question, question number seven, what is the name of stake. यहाँ पर एक स्टेक का पिक्चर दिया गया है, तो ये जो स्टेक है तो इसका स्टेक का नाम क्या है, तो इसका नाम होगा option number C, funnel stake. क्या होगा? Funnel stake. Next question, question number eight आप लोग देख सकते हैं, which chisel is used for cutting QS, यानी क्यूएस कटिंग करने के लिए कौन सा सीजल का उपयोग करते हैं। इसका आंसर हो जाएगा option number B, cross cut chisel.
Next question, question number nine, which is use to finish the resharpen divider point. यानी डिवाइडर पॉइंट का अगर जो शार्पनेस है यानी पॉइंट एंगल जो है वो डैमेज हो जाता है तो उसको कैसे रिशार्पन किया जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑयल स्टोन, यानी ऑयल स्टोन में यहाँ पर घिसते घिसते उसका डिवाइडर पॉइंट को शार्पन कर सकते हैं। Next question, question number ten, which metal cutting saw is use to cut large cross sectional area. इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा हमारा option number C, circular saw. Next question आप लोग देख सकते हैं, इसका मीनिंग होगा लार्ज क्रॉस सेक्शन, मतलब होता है इसका जो क्रॉस सेक्शन होता है लार्ज क्रॉस सेक्शन में आ, कैसे यूज़ किया जाता है, तो सर्कुलर जो सॉ होता है तो सर्कुलर सॉ से कटिंग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, question number eleven, what is the use of bend snip. Bend snip से क्या काम होता है, इसका आंसर आप लोग जानते हैं ऑप्शन नंबर डी, यानी circular cut. Next question, question number twelve, what is the angle of counter sink head screw. Counter sink head screw जो होता है उसका एंगल कितना होता है, इसका आंसर आंसर होगा option number B, ninety degree. Next question, question number thirteen, what is the name of the operation to enlarge the hole for given depth. यहाँ पर क्वेश्चन को अच्छे से देखिएगा, यहाँ पर बताया है given depth, enlarge to given depth, यानी डेप्थ को एनलार्ज करने के लिए कौन सा ऑपरेशन का यूज़ करते हैं। इसका आंसर हो जाएगा option number C, counter boring. अगर यहाँ पर डेप्थ यहाँ पर नहीं लिखा रहता है तो यहाँ पर इसका आंसर होता रिमिंग, लेकिन यहाँ पर दिया गया है to enlarge the hole for given depth, तो इसका आंसर हो जाएगा काउंटर बोरिंग। तो इसी तरह क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िएगा, बाद में आंसर कीजिएगा, क्योंकि क्वेश्चन में ही आपका आंसर छुपा हुआ रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं, question number fourteen, what is the defect if pores of the grinding wheel get close. यानी एक ग्राइंडिंग व्हील जिसमें मेटल का जो चिप्स होता है इसमें मेटल चिप्स से भरे होता है और ये क्लोज हो जाता है, तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, लोडिंग। इसका आंसर होगा loading, option number C. Next question आप लोग देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या बताया है, What is the name of the operation carried out in turning to remove bars and sharpens from the edge of component? यानी एक टर्निंग ऑपरेशन होता है, तो टर्निंग ऑपरेशन तो इसमें क्या बताया गया है, remove bars and sharpens from edge of the component, यानी इसका जो एज है तो इसका एज बराबर जो बार्स है यानी चिप्स है तो उसको रिमूव करने के लिए कौन सा ऑपरेशन का यूज़ करते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, फेसिंग। यानी एज में अगर कोई ऑपरेशन किया जाता है और इसको बार्स को रिमूव करने के लिए तो इसका आंसर हो जाएगा फेसिंग। ठीक है, अगर इसको बोला जाता है किसी एंगल और थ्रेड कटिंग करने के लिए तो इसका आंसर होता है चैम्परिंग, लेकिन ये चैम्परिंग नहीं होगा क्योंकि इसमें बताया गया है to remove bars and sharpness from the sharpness करने के लिए, तो शार्पनेस और रिमूव बार करने के लिए फेसिंग ही होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, question number 16, what is the file for lock repair and filing hard notches in keys. तो की में यानी चाबी में जो हार्ड नोचेस होता है उसको काटने के लिए और लॉक को रिपेयर करने के लिए यानी ताला को रिपेयर करने के लिए कौन सा फाइल का हम यूज़ करते हैं, स्पेशल फाइल का। तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, warding file. Next question, question number 17, what is the name of pipeline symbol. इसी तरह एक सिंबल दिया गया है, पिक्चर दिया गया था, तो इस पिक्चर का नाम क्या है? तो यहाँ पर देख सकते हैं इसका आंसर हो जाएगा option number D, reducer concentric. Reducer concentric, reducer क्या होता है, एक मोटा सा पाइप से जब छोटा पाइप जाता है तो उसको रिड्यूसर बोला जाता है, ठीक है। यानी ये अगर एक एम एम होगा तो ये पॉइंट हाफ एम एम यानी three by four M M भी हो सकता है, लेकिन इसमें रिड्यूसर का काम क्या होता है, बड़ा पाइप से छोटा पाइप में कन्वर्ट होता है, ठीक है, तो ही रिड्यूसर होता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं इसमें मोटा वाला है और इसमें पतला वाला है, तो इसमें दो पाइप में बांटा जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा reducer. Next question, question number 18 आप लोग देख सकते हैं, which metal protects corrosion resistance and does not crack और peel off due to temperature variation on coating. यानी कोटिंग में कोटिंग करते हैं, मतलब कोटिंग जो एक मेटल के ऊपर कोटिंग जब किया जाता है तो कोटिंग में कोरोजन रेजिस्टेंस तो करते हैं, क्योंकि जो खाई होता है खाई को प्रतिरोध करता है, और उसमें क्रैक जो वगैरह क्रैक वगैरह जो होता है टेम्परेचर के टेम्परेचर में ज़्यादा टेम्परेचर में आ जाएगा तो उसमें क्रैक आ जाता है, लेकिन ये क्रैक नहीं आता है। तो इसे कौन सा जो मटेरियल है उसका कोटिंग करने के लिए, तो इसका आंसर हो जाएगा option number A, lead coating करने के बाद, ठीक है, आंसर हो जाएगा option number A, lead. Next question, question number 19 आप लोग देख सकते हैं, which method of heat treatment to remove improve sorry heat treatment to improve machinability and ductility in job. यानी एक जॉब में मैशिनेबिलिटी एंड डक्टिलिटी को इम्प्रूव uh, करने के लिए कौन सा ऑपरेशन का उपयोग किया जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एनेलिंग। यानी एनेलिंग जो होता है ये एनेलिंग मेटल को सॉफ्टनेस करने के लिए कर, कर किया जाता है हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस में, ठीक है। तो हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस से भी क्वेश्चन आए थे। नेक्स्ट को देख सकते हैं। इसके साथ साथ आप लोग अगर चैनल में नया आए हो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करके करके रखिएगा, क्योंकि इसी तरह जो इम्पोर्टेंट अपडेट आपको मिलता रहेगा इसी चैनल में। और इसके बाद भी आईटीआई रिलेटेड अगर आईटीआई में पढ़ रहे हो तो भी आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, और अगर प्रिपरेशन कर रहे हो, कोई भी जॉब ढूंढ रहे हो तो भी सब्सक्राइब करके रखिएगा, क्योंकि इस तरह वीडियो हम डालते रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं, question number twenty, which key is useful for fitting on tapered shaft. यानी टैपर्ड शाफ्ट में कौन सा की का उपयोग किया जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, Woodruff key. Next question देख सकते हैं, question number 21, which finishing process have a high degree of dimensional accuracy. यानी कौन सा फिनिशिंग ऑपरेशन होता है जिसमें हाई डिग्री मतलब बहुत अच्छा तरीके से फिनिशिंग किया जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी लैपिंग। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी लैपिंग। अगर आप लोग सेल का एग्ज़ाम दिए हैं तो आप लोग अगर काट ऑफ लेना चाहते हो कितना काट ऑफ आ सकते हैं, तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा इस वीडियो के नीचे कि कितना आपका सही हुआ है, कितना आपका गलत हुआ है। और अगर नॉन टेक्निकल का अगर क्वेश्चन आप लोग एनालिसिस करने के लिए बोलोगे तो आप लोग ज़रूर टेलीग्राम, मेरा टेलीग्राम आईडी दिया गया है तो वहाँ पर आप लोग ज़रूर सेंड कर सकते हैं। तो हम एनालिसिस करके बता सकते हैं थोड़ा सा कि क्या क्या क्वेश्चन में क्या क्या आंसर हो सकता है और कितना कट ऑफ नंबर जा सकता है, तो इसके बारे में हम बता सकते हैं। ठीक है, तो बताऊंगा तो आप लोग ज़रूर इसको कमेंट करके बताइएगा वीडियो के नीचे कि आपका कितना सही हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट आप देख सकते हैं question number twenty two, what is the name of nut having top part in cylindrical shape and bottom part in hexagonal shape. तो यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग नीचे वाला जो पार्ट है, नीचे वाला पार्ट जो है वो हेक्सागोनल टाइप का है और ऊपर वाला जो पार्ट है तो ऊपर वाला पार्ट है राउंड शेप का। तो ये कौन सा नाट का शेप है, तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा कैसल नाट। ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा कैसल नाट, यानी यहाँ पर तो कैसल नाट नहीं दिया गया है, लेकिन हाँ डी, ऑप्शन नंबर डी। तो 22 नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा कैसल नट। यानी इसका क्वेश्चन में बताया गया था कि नीचे वाला जो पार्ट है, नीचे वाला पार्ट हेक्सागोनल टाइप का होता है और ऊपर वाला पार्ट जो होता है राउंड शेप का, सर्कुलर शेप का। तो इसका आंसर हो जाएगा कैसल नट। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं question number twenty three, which gauge is use to check the gap between the matching parts. तो इसका आंसर हो जाएगा फिलर गेज। फिलर गेज के माध्यम से हम लोग दो जॉब का मैचिंग, दो मैचिंग जॉब का डिस्टेंस जो है मेजरिंग कर सकते हैं। Next question, question number twenty four आप लोग देख सकते हैं, what is the defect caused by interlocked air bubbles and pockets in the hydraulic pipelines and components. ये हाइड्रोलिक एंड न्यूमेट्रिक चैप्टर से क्वेश्चन पूछा गया था। यानी बताया है एक जो पाइप होता है तो पाइप में जो इंटरलॉक्ड एयर बबल रहता है तो उसमें क्या डिफेक्ट होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कैविटेशन। इसका आंसर हो जाएगा cavitation, option number A. Next question आप लोग देख सकते हैं question number twenty five, which type of rope is used for heavy duty hoisting. यानी हेवी ड्यूटी मतलब बहुत ही भारी तरीके से लोड लेने के लिए कौन सा हमारा ये रोप का उपयोग किया जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा वायर रोप, यानी तार का जो रोप होता है उसमें ज़्यादा हेवी लोड को यूज़ किया जाता है, लोड को ट्रांसमिट कर सकते हैं। Next question, question number twenty six आप सिक्स आप लोग देख सकते हैं, which type of belt is used if the distance between the shaft are too short. यानी जो दोनों शैफ्ट है तो दोनों शैफ्ट में यहाँ पर देख सकते हैं बेल्ट ड्राइव में अगर डिस्टेंस बहुत ही कम होता है, यानी डिस्टेंस अगर ज़्यादा नहीं होता है तो यहाँ पर कौन सा बेल्ट का यूज़ किया जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number B V belt, ठीक है, option number B V belt, यानी डिस्टेंस अगर कम होता है तो यहाँ पर बेल्ट ड्राइव जो होता है वी बेल्ट का उपयोग किया जाता है। Next question, question number twenty seven आप लोग देख सकते हैं, which ore produced lead metal, यानी लेड जो होता है तो उसका ओर क्या होता है, मतलब आकोरिक क्या होता है, खनिज से जो आकोरिक मिलता है तो आकोरिक ओर यहाँ पर देख सकते हैं ओर का होता है गैलेना, यानी गैलेना से लेड निकाला जाता है। Next question, question number twenty eight, which graphical representation of activities perform during manufacturing, यानी जब आ, किसी भी जॉब को मैन्युफैक्चरिंग हम लोग करते हैं तो उसमें क्या हम बनाते हैं, जो कॉपी में बनाते हैं, तो इसका आंसर होगा प्रोसेस चार्ट, यानी प्रोसेस चार्ट बनाते हैं कि मैन्युफैक्चरिंग कैसे किए हैं तो उसका लिखना पड़ता है, तो उसके लिए प्रोसेस चार्ट बनाना पड़ता है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number B process chart. Next question, question number twenty nine आप लोग देख सकते हैं, what is the name of symbol, यानी एक सिंबल दिया गया था इसी तरह राउंड सिंबल, तो राउंड सिंबल क्या होता है, राउंड सिंबल होता है डेली मेंटेनेंस का, ये प्रिवेंटिव मेंटेनेंस का चैप्टर से क्वेश्चन पूछा गया था, यानी जो राउंड शेप है, राउंड शेप क्या होता है, राउंड शेप में बताया जाता है कि डेली मेंटेनेंस करना है किसी भी मशीन को, ठीक है। Next question, question number thirty आप लोग देख सकते हैं, which device is used to hold, locate and not guide the cutting tool during machining operation, यानी यहाँ पर बताया गया है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं लास्ट में यहाँ पर देख सकते हैं नॉट गाइड, नॉट गाइड मतलब गाइड नहीं कर रहा है, सिर्फ होल्डिंग कर रहा है और लोकेट कर रहा है, तो इसका आंसर क्या होगा, तो इसका आंसर होगा हमारा फिक्सचर, यानी ऑप्शन नंबर बी। यहाँ पर डेफिनेशन बताया है, फिक्सचर का डेफिनेशन क्या होता है, यही फिक्सचर का डेफिनेशन होता है, तो इसमें नॉट है या नहीं आप लोग देखिएगा, उसके बाद ही आंसर कीजिएगा। अगर नॉट नहीं रहता है तो इसका आंसर होता है जिग, लेकिन नॉट है तो फिक्सचर इसका आंसर हो जाएगा। Next question, question number thirty one देख सकते हैं, which type of bush is use to jig to perform more than one operation in same location, यानी एक लोके मतलब एक ही लोकेशन में डिफरेंट टाइप का अगर ऑपरेशन कर सकते हैं तो उसमें कौन सा बुश का हम यूज़ कर सकते हैं, मतलब एक ही जगह पे डिफरेंट टाइप ऑफ अलग अलग से ऑपरेशन हम करते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा option number A slip bush, यानी स्लिप बुश के माध्यम से हम अलग अलग टाइप का ऑपरेशन कर सकते हैं एक ही लोकेशन पे। Next question, question number thirty two, what is used for checking the horizontal and levels, horizontal and vertical होगा इसमें, horizontal and vertical level of the machine होगा, ठीक है, वर्टिकल यहाँ पर नहीं उठा है, तो यहाँ पर देख सकते हैं एक मशीन का अगर हॉरिजॉन्टल वर्टिकल लेवल चेक करना होता है तो इसमें कौन सा इंस्ट्रूमेंट का यूज़ किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ब्लॉक स्पिरिट लेवल, यानी ब्लॉक स्पिरिट लेवल के माध्यम से हम उसका कोई भी लेवल को हम चेक कर सकते हैं, यानी हॉरिजॉन्टल भी और वर्टिकल लेवल भी चेक कर सकते हैं। किसी भी मशीन का हो सकता है, किसी भी टेबल का हो सकता है, किसी भी चीज़ का हो सकता है। Next question, question number 33, what material is used as a grouting of steam turbines. यानी जो स्टीम टर्बाइंस होता है तो उसका ग्राउटिंग देने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट का, कौन सा मटेरियल का यूज़ किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा लेड। ग्राउटिंग क्या होता है? ग्राउटिंग मतलब पैकिंग होता है। किसी भी मशीन को, अगर एक मशीन होता है तो मशीन को अगर कंक्रीट में यहाँ पर बोल्ट से, फाउंडेशन बोल्ट से अगर फाउंडेशन कर रहे हैं तो इसको फिक्स्ड कर रहे हैं, तो यहाँ पर जो जो खाली जगह पड़ा है तो इसको खाली जगह को पैकिंग से भर भरना पड़ता है। तो ये जो पैकिंग दिया जाता है तो इस पैकिंग को बोला जाता है ग्राउटिंग, ठीक है, इसको बोला जाता है ग्राउटिंग। तो ये स्टीम टरबाइन जो होता है तो स्टीम टरबाइन के लिए लेड यूज़ किया जाता है और मशीन में तो कंक्रीट भी हो सकता है और कुछ भी पैकिंग देकर हम उसको फिक्स्ड कर सकते हैं किसी भी मशीन को। तो ये ये जो है ये आपका जो लिफ्टिंग अप्लायंसेस और मशीन फिटिंग्स का चैप्टर से क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं, question number 34, which cutting oil is used in automatic lathe. यानी ऑटोमेटिक लेथ में कौन सा कटिंग ऑयल का यूज किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, compounded blended oil. Compounded blended oil इसका आंसर हो जाएगा option number C. Next question, question number 35 देख सकते हैं, what is the property of lubricant that can withstand high pressure और लोड। यानी जो लुब्रिकेंट होता है तो लुब्रिकेंट में जो आ, कौन सा प्रॉपर्टीज रहता है जिसमें आ, किसी भी लोड को मेजर मतलब विथस्टैंड कर सकते हैं, ठीक है, किसी भी लोड को विथस्टैंड कर सकते हैं, लोड और प्रेशर, हाई प्रेशर को भी विथस्टैंड कर सकते हैं, रेजिस्ट कर सकते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा विस्कोसिटी, ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर हो जाएगा viscosity. Next question, question number देख सकते हैं 36, what is the minimum diameter of pipe used with chain wrench. यानी चेन रेंच के माध्यम से हम जो जॉब को होल्ड कर सकते हैं, मतलब पाइप को होल्ड कर सकते हैं, तो इसका मिनिमम डायमीटर क्या होता है? तो इसका मिनिमम डायमीटर होगा ऑप्शन नंबर बी 50 mm, इसका आंसर हो जाएगा 50 mm। अगर चेन रेंज के चेंज करके इसमें चेन पाइप वाइज अगर बता देता तो इसका आंसर होता 63 mm, ठीक है। तो इसमें बताया है चेन रेंज का मिनिमम रेंज, तो चेन रेंज का चेन रेंज का क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी 50। अगर चेन पाइप वाइज होता तो उसका 63 होता, ठीक है।
Next question, question number thirty seven, what is the name of the lathe specification of mark S X. यानी यहाँ पर पिक्चर आप लोग देख सकते हैं, दो सेंटर यहाँ पर जो हेड स्टॉक है और यहाँ पर टेल स्टॉक है, तो यहाँ पर लाइव सेंटर होता है और यहाँ पर डेड सेंटर होता है। तो लाइव सेंटर और डेड सेंटर के बीच में यहाँ पर एक्स मार्क किया हुआ है, तो इसका आंसर क्या होगा, यानी लाइव सेंटर से डेड सेंटर जो होता है तो इसका डिस्टेंस कितना होता है, तो यहाँ पर ये पिक्चर में दिया गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा, यहाँ पर देख सकते हैं लेंथ बिटवीन सेंटर, यानी ऑप्शन नंबर डी। यहाँ पर दोनों ही लेंथ बिटवीन सेंटर है, तो यहाँ पर क्वेश्चन में मतलब ऑप्शन में गलत टाइपिंग किया हुआ है, तो इसका आंसर होगा लेंथ बिटवीन सेंटर। अगर दो सेंटर होता है तो दो सेंटर के बीच का जो दूरी है तो उसको ही यहाँ पर मार्किंग किया हुआ है। तो यहाँ पर ऑप्शन सी और डी में दोनों ही लेंथ बिटवीन सेंटर है, तो दोनों ही आंसर होगा, लेकिन एग्जाम में ऐसा नहीं था, तो इसमें मैं जब क्वेश्चन को बनाया हूँ तो यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक हुआ है। Next question, question number thirty eight देख सकते हैं, what is the term of the algebraic difference between a size to its corresponding basic size. यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर एक डेफिनेशन दिया गया है, तो ये डेफिनेशन क्या होता है कि जो एक मटेरियल होता है तो मटेरियल का जो साइज होता है ना, तो उसी साइज का यहाँ पर बताया गया है बेसिक साइज के कॉरेस्पॉन्डिंग जो एल्जेब्रिक डिफरेंस जो होता है तो उसको क्या बताते हैं। तो इसका आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए डेविएशन, ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा डेविएशन। अगर इसमें बताते कि maximum algebraic difference between size, अगर मैक्सिमम एल्जेब्रिक डिफरेंस बताते तो अपर डेविएशन होता है, और मिनिमम अगर बताते तो इसमें लोअर डेविएशन होता, ठीक है। लेकिन यहाँ पर बताया गया है सिर्फ जो यहाँ पर what is the term of the algebraic difference difference between a size, तो इसमें सिर्फ डेविएशन ही इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं, question number thirty nine, a dimension is stated as 20 plus minus 0.02 mm in a drawing, what is the tolerance. ये लिमिट फिट टॉलरेंस का क्वेश्चन है। यहाँ पर देख सकते हैं बताया है 20, यहाँ पर देख सकते हैं 20 प्लस माइनस ट्वेंटी प्लस माइनस यहाँ पर 0.02 यहाँ पर ये बताया है, तो इसका आंसर क्या होगा, तो इसका टॉलरेंस क्या होगा, टॉलरेंस मतलब यहाँ पर होगा 20, यहाँ पर प्लस जो होगा, प्लस कितना होगा, तो प्लस होगा पहले आप लोग देख सकते हैं ट्वेंटी पॉइंट जीरो टू इसका अपर डिवीजन होगा, इसका लोअर डिवीजन क्या होगा, लोअर डिवीजन होगा नाइनटीन पॉइंट नाइन एट, ठीक है, इसका आंसर होगा नाइनटीन पॉइंट नाइन एट। तो इसमें कितना डेविएशन होगा यहाँ पर देख सकते हैं, मतलब टॉलरेंस क्या होगा, तो इसमें माइनस करना पड़ता है, तो इसमें twenty point zero two M M से nineteen point nine eight M M minus करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं किस कितना आंसर निकल कर आएगा, तो यहाँ पर आएगा पॉइंट point zero four M M, ठीक है, ये पॉइंट है, ये zero point zero four M M है, इसका आंसर होगा, टॉलरेंस होगा zero point zero four M M. तो इसको माइनस करने के बाद निकालते हैं जीरो पॉइंट जीरो फोर। ये अगर ट्वेंटी एम एम नहीं था, ट्वेंटी फाइव एम एम भी दिया हो सकता है, ठीक है, लेकिन ये इसमें ही इतना ही था कि point plus minus zero point zero two ही उसमें दिया गया था क्वेश्चन में, तो इसका आंसर हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो फोर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं, question number forty, which arc welding machine provides better heat distribution in the electrode and job। यानी इलेक्ट जब हम वेल्डिंग करते हैं तो इलेक्ट्रोड और जॉब में आ, किसी एक जॉब है तो जॉब में और इलेक्ट्रोड में बेटर हीट जनरेट करते हैं कौन सा वेल्डिंग मशीन के माध्यम से, तो इसका आंसर हो जाएगा option number A rectifier set. इसका आंसर हो जाएगा रेक्टिफायर सेट। आप आपको ये वीडियो कैसा लगा है आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, और वीडियो को भी लाइक कीजिए, चैनल में नया आए हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, और आपका अगर कोई भी क्वेरी है तो भी कमेंट कर सकते हैं आप लोग।